अनुपमा के आज के पिसूट में आप देखेंगे कि अनुपमा लीला को बताती है कि यश्दीप उसका बॉस है लीला यश्दीब से अपनी टूटी फुट इंगलिश में बात करती है तब ही अनुपमा लीला को बताती है कि यश्दीब हिंदी बोल सकता है क्योंकि वो पंचाबी है यश्दीब लीला को गुजराती में ग्रीट करता है जिससे लीला इंप्रेस हो जाती है वन्राज यश्दीब से बोलता है कि इसमें हसने की कयबाती जिससे सब का मून खराब हो जाता है वन्राज यश्दीब से पूछता है कि कैव अपने सारे employee के साथ ऐसे ही frying के उन्हें काम की बाद घर छोड़ने आता है यश्दीब जवाब देता है कि वो वन्राज को वापस इंडिया भी छोड़ सकता है अगर उसने रेस्टिरेंट जॉइन किया तो यश्दीब अनुपमा की कुकिंग की तारीफ करता है और बोलता है कि उसकी वज़े से रेस्टिरेंट को काफी प्रॉफिट हुआ है वन्राज बोलता है कि अनुपमा बस खाना ही बना सकती है क्योंकि उसने अपनी सारी जिंदिकी यही किया है यश्दीब बोलता है कि जो अपने कुक्स की रेस्पेक्ट नहीं कर सकता वो भी रेस्पेक्ट डेसर्ट नहीं करता अनुपमा दर्वाजे तक आती है यश्दीब को बाई बोलने और वन्राज के भीहेवर के लिए माफी मांगती है अनुपमा अंदर आती है और वन्राज से पूछती है कि उसकी प्रॉबलम क्या है अनुपमा वनरास से बोलती है कि वो अमेरिका में कुछ भी करें उसे उससे कोई मतलब नहीं होना चाहिए क्योंकि अब उनका कोई रिष्टा नहीं है अनुपमा वनरास से बोलती है कि उसके पेरेंस को खौने के बाद वो बहुत खाली-खाली फील कर रही है अनुष शूती से प्रॉमिस करता है कि वो इवेंट खतम होने के बाद इंडिया वापस आ जाएगा शूती अनुष से बोलती है कि वो उसे बहुत जादा मिस कर रही है और उसे यहाँ इंडिया में उसकी जरूरत है आगे आनेवल एपिसोड में आप देखेंगे कि अनुष अनुष अनुपमा का इवेंट के स्टॉल पर इंतिजार करता है तबी अनुपमा हुआ आती है और वो दोनों एक दूसरे को देखते हैं ऐसे यह एपिसोड अप्डेट के लिए देखते हैं में स्टालड़ एटेटेन्मेंट